धार के मनावर्व थाने की पुलिस ने अवेद रूप से हत्यारों की तसकरी करते हुए दो लोगों को गिरफतार किया है पुलिस ने इनके पास से 7 नग, 0.9 mm पिस्टल, 8 नग देसी कटे और 4 जिंदा कार्थोज भी बरामत किये हैं वहीं एक और मादक पदार्थ गांजा बेशने वाले आरोपी से पुलिस ने 18 किलो 500 ग्राम गांजा जिसकी अनुमानित कीमत 2 लाख रुपाएं आरोपी जगदिश पिता चगन जमरा बताया जाता है मनावर पुलिस और क्राइम ब्रांचक को बड़े दिनों से सुचना मिल रही थी कि अवे रूप से हत्यारों एवं गांजी की तसकरी की जा रही है जिस पर पुलिस ने मुख्बीर की सुचना पर एक बिना नंबर की बाइक को रोका और तलाशी ली गई तो आरोपी की कबजे से देशी कट्टे और चार जिंदा कार्टूस बरामत किये गए पुलिस ने दोनों आरोपी लोकेश और राहूल को 25 और 27 आर्म्स एक्ट के तहट गिरफतार कर आगे की कारवाही में जुड़ गई भारती नीज के लिए दार से साविर खान है एफेम की रिपोर्ड जो आरोपी ओपन पुलड़ा जो चाहिकर समय तो हमकी जेकिंग की गई तो उनके पाग से साथ इसकी और 8-12 बोटे कट्टे में और 5 इंदा कार्टूस में इसमें दो आरोपी तो लेफ्स्टाल किया गया है सुनी और लोकेश और राहूल नाम का जो आरोपी है जो सिस्टि अर्यवाट थारह पांसो ग्राव लगाजर एफ और अपने खेश पर अबास में दाने वाले कट्रोपी है इसको अएकर सिस्टिजद कर देखेड़ आरोपी है अम्सैंदी डिएवर श्यवर इससज़ा लादे वाले क्गशवर धिल्सिवर में आरोपी थारोपी इसको अर्